दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल AB tech में। आज है 1 अक्टूबर 2021 और जान लेते हैं आज की महत्वपूर्ण खबरें जो प्रमुख समाचार पत्रों पर छाई हुई हैं। सबसे पहली अपडेट है यहाँ पर वाणिज्य कर विभाग में लिपिकों की भर्ती के बारे में लिखा है कि यहाँ पर जो भर्तियाँ हैं वो शीघ्र ही आएंगी। मुख्यालय के स्तर पर इसका जो प्रस्ताव है तैयार हो रहा है। सभी जोन से रिक्त पदों की सूचना भी मांगी गई है। नीचे दिया गया है कि वस्तु एवं सेवा कर यानी जीएसटी लागू होने के बाद काम के बढ़ते बोझ को देखते हुए सरकार ने वाणिज्य कर विभाग में लिपिकों के रिक्त पदों पर भर्ती की तैयारी शुरू कर दी है। विभागीय मुख्यालय के स्तर पर मौजूदा रिक्त पदों के अलावा आगामी जून तक रिक्त होने वाले लिपिकीय संवर्ग के सभी पदों का ब्यौरा तैयार किया जा रहा है। इस संबंध में वाणिज्य कर मुख्यालय ने सभी जोन के एडिशनल कमिश्नरों से जून 2022 तक रिक्त होने वाले लिपिकीय संवर्ग के अलावा चालकों के पदों का भी ब्यौरा जो है मांगा गया है। और यहाँ पर देखिए लिखा है कि अभी काफ़ी इसमें पदों की संख्या जो है वो कम हो गई। पहले से विभाग में लिपिकीय संवर्ग के तीन सौ सड़सठ से अधिक पद रिक्त हैं और इसमें विभागीय कामकाज भी प्रभावित हो रहा है। तो कुल मिलाकर के लिखा है यहाँ पर कि डिप्टी सचिव ने सभी जोन के एडिशनल कमिश्नर को एक सप्ताह में रिक्त पदों की सूचना मुख्यालय को उपलब्ध करवाने के लिए कहा गया है। ठीक है, तो एक सप्ताह में अगर ये सूचना आ जाएगी तो इसके बाद जो भर्ती की प्रक्रिया है वो आगे की शुरू हो जाएगी। यहाँ पर आपको एक जल्दी ही भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। कई प्रकार के यहाँ पर पद हैं, कौन कौन से पद देख अगर देखें तो यहाँ पर देखिए लिखा है कि जिन पदों पर भर्ती के लिए प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है उनमें लिपिकीय संवर्ग के वैयक्तिक सहायक ग्रेड वन, ग्रेड टू, आशुलिपिक, कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए व बी, इस तरह से कई सारे पदों पर यहाँ पर भर्ती है। इसी तरह से वाहन चालक के भी यहाँ पर grade one, grade two, grade three, grade four के पद हैं। ठीक है, तो जो भी जानकारी होगी चैनल के माध्यम से आप लोगों को समय समय पर मिलती रहेगी। आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षाओं को लेकर के यहाँ पर अपडेट है। लिखा है कि 18 अक्टूबर से इलाहाबाद विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षाएं शुरू हो रही हैं। 20 और 21 अक्टूबर को स्नातक, 27 को पीजीटी वन की प्रवेश परीक्षाएं होंगी। ठीक है, पीसीएस प्री को ध्यान में रख करके इसका जो कार्यक्रम है वो तैयार किया गया है। तो उसी के अनुरूप यहाँ पर अलग-अलग जो परीक्षाएं होंगी, जो भी छात्र हैं वो अपना देख लें और ज़्यादा डिटेल्स जो भी होगी वो आपके ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगी। बढ़ते हैं यहाँ पर अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर बीएड काउंसलिंग को लेकर के अपडेट है। लिखा है कि दूसरे चरण की सीटों के आवंटन का परिणाम जारी। लखनऊ विश्वविद्यालय द्वारा प्रदेश के सरकारी और प्राइवेट कॉलेजों में बीएड प्रवेश के लिए आयोजित की जा रही काउंसलिंग के दूसरे चरण की सीट का आवंटन का जो परिणाम है बृहस्पतिवार को जारी कर दिया गया है। इस चरण में चवालीस हजार चार सौ सत्रह अभ्यर्थियों ने चॉइस लॉक किया था। एक हजार चार सौ सोलह अभ्यर्थियों ने कोई विकल्प लॉक नहीं किया था। तो कुल मिलाकर के इकतीस हजार पाँच सौ तिरसठ अभ्यर्थियों को सीट का आवंटन कर दिया गया है। काउंसलिंग के तीसरे चरण के लिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू कर दिए गए हैं।
तो अगर आप काउंसलिंग कराना चाहते हैं, रिजल्ट देखना चाहते हैं अपना, तो government job centre dot com के एडमिशन सेक्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। अगली अपडेट यहाँ पर है, लिखा है आज नौ चयनित नायब तहसीलदारों को नियुक्ति पत्र देंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शुक्रवार को नायब तहसीलदार के पद पर चयनित करीब डेढ़ सौ अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देंगे। ये अभ्यर्थी सात महीने से नियुक्ति पत्र का इंतजार कर रहे थे। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह लोक भवन में आयोजित किया गया है। अगली जो अपडेट है यहाँ पर है वो है टीजीटी भर्ती 2016 को लेकर के, पीजीटी भर्ती 2016 को लेकर के। तो कुल मिलाकर के जो अभ्यर्थियों का इंतजार है वो समाप्त हो चुका है। टीजीटी सामाजिक विज्ञान व कला का जो विद्यालय आवंटन का रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया। आप लोग ये result government job centre dot com से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसके लिंक मिल जाएंगे। साथ ही जो अभ्यर्थी इंटरव्यू में शामिल हुए थे या जिनका इंटरव्यू के लिए कॉल हुआ था उन सभी के मार्क्स भी जारी कर दिए गए हैं, पैनल भी जारी कर दिया गया है। ठीक है, तो सारी चीज़ें आप लोग ऑफिशियल वेबसाइट और government job centre dot com से चेकआउट कर सकते हैं। उसी के बारे में देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने बृहस्पतिवार देर रात टीजीटी 2016 के सामाजिक विज्ञान और कला के चयनितों को विद्यालय आवंटित कर दिया। इसके अलावा पीजीटी 2016 नागरिक शास्त्र बालिका वर्ग के भी चयनितों को विद्यालय आवंटित कर दिया गया। चयन बोर्ड के मुताबिक सामाजिक विज्ञान में 1004 और कला विषय में तीन सौ इक्यानवे चयनित अभ्यर्थियों को विद्यालय आवंटन किया गया। विद्यालय आवंटन की सूची साइट पर अवेलेबल है। ठीक है, तो आप लोग इसको चेकआउट कर लीजिए। कोई भी जानकारी हो तो कमेंट बॉक्स में आप लोग या पर्सनल टेलीग्राम चैनल पर आप लोग पूछ सकते हैं। यूपी सीईटी के प्रोग्राम को लेकर के यहाँ पर देखिए अपडेट दी गई, लिखा है कि यूपी सीईटी 2021 का जो नतीजे हैं वो घोषित कर दिए गए हैं। आप लोग नतीजे चेकआउट कर सकते हैं। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा संचालित यूपी सीईटी 2021 के नतीजे गुरुवार को घोषित कर दिए गए हैं। यूपी सीईटी के द्वारा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम प्राविधिक विश्वविद्यालय लखनऊ, नोएडा, मदन मोहन मालवीय टेक्निकल विश्वविद्यालय गोरखपुर, एचबीटीआई एचबीटीयू कानपुर समेत कई इंजीनियरिंग, मैनेजमेंट, फार्मेसी के कॉलेजों में यहाँ पर एडमिशन होने हैं। तो जो भी छात्र हैं वो लोग अपना इसको चेकआउट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिंक दिया गया U P C T dot N T A dot N I C dot in पर अपना जो रिजल्ट है वो चेकआउट कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। Deled को लेकर के अपडेट आप लोग जानते हैं, अभी Deled की सेमेस्टर परीक्षाएं हाल ही में संपन्न हुई हैं। कई जगह परीक्षा में धांधली देखने को मिली है। ऐसे में परीक्षा प्राधिकारी कार्यालय ने इसको गंभीरता से लिया है और दो केंद्रों की जो परीक्षा है वो निरस्त कर दी है। तो कौन कौन से केंद्रों की परीक्षा निरस्त हुई है आप देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा है कि परीक्षा प्राधिकारी कार्यालय की तरफ से गुरुवार को आदेश जो जारी हुआ उसमें मथुरा जनपद में गणित विषय की चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा और आगरा में तीसरे सेमेस्टर की एक एक केंद्रों की परीक्षा निरस्त कर दी गई। सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय का कहना है कि दो जनपदों के एक एक सेंटर की परीक्षा निरस्त करने का निर्णय लिया गया है। ठीक है, तो आप लोग इसको देख सकते हैं। बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। यहाँ पर अपडेट ईडब्ल्यूएस आरक्षण को लेकर के है। देखिए, पुरानी भर्ती में ईडब्ल्यूएस आरक्षण नई भर्ती से गायब। कल ही आपको अपडेट किया गया था कि यूपी ट्रिपल एस सी की जो पुरानी भर्ती है जिनकी परीक्षा भी हाल में नहीं हो पाई है, तो उनमें पुरानी भर्तियों में भी ईडब्ल्यूएस का आरक्षण आपको मिलेगा और इसके लिए वेबसाइट जल्दी ही खोली जाएगी। ठीक है, ईडब्ल्यूएस में आपको मतलब अप्लाई करने के लिए नए अभ्यर्थी अप्लाई नहीं कर पाएंगे, जो पुराने अभ्यर्थी सिर्फ वही आवेदन कर पाएंगे। लेकिन अगर नई भर्तियों की बात करें तो नई भर्तियों में ईडब्ल्यूएस आरक्षण देना चाहिए। जब पुरानी में दिया जा रहा है, ईडब्ल्यूएस आरक्षण लागू कर दिया गया है, तो उसी के बारे में यहाँ पर अपडेट किया गया है कि देखिए कि दूसरी तरफ बाल विकास व पुष्टाहार विभाग ने आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों की भर्ती में इस आरक्षण की व्यवस्था नहीं की, जबकि यह भर्ती इसी वर्ष मार्च में शुरू हुई है। अब हाईकोर्ट ने विभाग को पात्र आवेदनकर्ताओं को यह लाभ देने का निर्देश दिया है। विभाग ने सभी जिलों को जो विज्ञापन जारी करने का प्रारूप जारी किया उसमें ईडब्ल्यूएस आरक्षण का जिक्र नहीं किया था। इसे लेकर के अभ्यर्थियों में रोष था। वहीं कई जिलों के अधिकारियों ने विज्ञापन जारी करने से मना कर दिया। इसके बाद भी आयोग ने कोई लिखित आदेश जारी नहीं किया और जिलों के अधिकारियों पर विज्ञापन जारी करने का दबाव बनाया गया। अधिकारी चाह रहे थे कि विभाग लिखित रूप से स्पष्ट करे कि आरक्षण मामले में क्या किया जाना है, लेकिन इसी बीच कुछ अभ्यर्थी हाईकोर्ट चले गए और इस भर्ती में फिलहाल जो है आरक्षण नहीं दिया गया आंगनबाड़ी भर्तियों में। एसएससी को लेकर के यहाँ पर अपडेट आई है कि सीएचएसएल 2018 में 5645 अभ्यर्थियों का चयन, कर्मचारी चयन आयोग ने अंतिम परिणाम जारी कर दिया। कर्मचारी चयन आयोग ने गुरुवार को कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल परीक्षा 2018 का अंतिम परिणाम जारी कर दिया गया। इस परीक्षा में 5645 अभ्यर्थियों को सफलता मिली है। एलडीसी, जेएसए, जेपीए में अठारह सौ पैंसठ अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। ठीक है, और वहीं पर लिखा है एसटी के, इसमें अगर कैटेगरी वाइज बात करें तो एसटी के एक सौ सड़सठ, एससी के दो सौ पैंसठ, ओबीसी के तीन सौ तिरासी, अनारक्षित के नौ सौ पैंतालीस सहित अन्य वर्ग के अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन किया गया है। तो यहाँ पर सारा जो रिजल्ट है आप लोग एसएससी की वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हैं इसको। और अंत में महत्वपूर्ण अपडेट ये देखिए, लिखा है उत्तर प्रदेश में भी जल्द मिल सकती है सहायक प्रोफेसरों को राहत। इंजीनियरिंग कॉलेजों के आईआईटी, एनआईटी पास आउट सहायक प्रोफेसरों की सेवाएं खत्म होने का मामला। यहाँ पर लिखा है कि इंजीनियरिंग कॉलेजों में जो इंजीनियरिंग डिग्री कॉलेज है वहाँ पर जो सहायक प्रोफेसर यानी असिस्टेंट प्रोफेसर कार्य कर रहे थे, इनकी सेवाएं खत्म हो गई हैं और इन्होंने सेवाएं बहाल करने के लिए जो है धरना प्रदर्शन किया था, लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे थे। ठीक है, तो फिलहाल मंत्रालय से जो जानकारी मिली उसके अनुसार इनकी जो सेवाएं हैं वो बहाल किए जाने का निर्णय लिया गया। इसका जो है यूपी के सहित कई राज्यों के जो सहायक प्रोफेसर हैं इनको राहत इसमें मिलने वाली। देखिए लिखा है कि शिक्षा मंत्रालय के दखल से देश के 10 से अधिक राज्यों की सरकारें इंजीनियरिंग डिग्री कॉलेज के सहायक प्रोफेसरों की सेवाएं बहाल करने की तैयारी कर रही है। उत्तराखंड, बिहार, जम्मू कश्मीर के बाद अब उत्तर प्रदेश सरकार ने भी इनका कार्यकाल बढ़ाने की योजना बना ली है।
अन्य राज्य सरकारों से मंत्रालय बात कर रहा है। इंजीनियरिंग डिग्री कॉलेजों के इन शिक्षकों की सेवाएं 30 सितंबर को समाप्त हो गई हैं। ये लगातार 15 दिन से मंत्रालय के बाहर धरने पर बैठे थे। तो कुल मिलाकर के इनके लिए एक अच्छी अपडेट आ चुकी है, जल्द ही इन पर निर्णय हो जाएगा। तो ये हो गई दोस्तों आज की सारी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।